नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Pk educational youtube channal पर। दोस्तों, सबसे पहले तो अगर आप लोगों ने मेरे youtube channal को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे youtube channal को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pk educational youtube channal पर। दोस्तों, लास्ट वीडियो पे हमने बात की थी डाटा एनालिसिस पे, आंकड़ा विश्लेषण की वीडियो पे। आज की जो इस खास वीडियो में हम बात करेंगे डाटा कलेक्शन एंड सैंपलिंग पे, आंकड़ा संग्रहण और प्रतिदर्श पे। तो दोस्तों, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के अंत तक बने रहे, क्योंकि आज का जो हमारा वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर फर्स्ट के पर्पज़ से भी और पेपर सेकंड के पर्पज़ से भी, क्योंकि पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों में क्या है, डाटा कलेक्शन और सैंपलिंग से संबंधित क्या है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसका फ़ायदा पहुंच सके। और साथ ही साथ अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे youtube channal को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे youtube channal को सब्सक्राइब करें। तो देखिए, सबसे पहले जो है हम बात करेंगे आंकड़ा क्या चीज़ है, व्हाट इज़ डेटा। तो देखिए, आंकड़े जो है वो किसी क्षेत्र विशेष या तथ्यों से संबंधित ऐसे अंक समूह होते हैं जिसे हम मुख्यतः संख्यात्मक या अंकीय न्यूमेरिकली रूप से क्या है प्राप्त करते हैं, उसे क्या है आंकड़े कहा जाता है। ये तो बात हुई हमारी डेटा की। अब नेक्स्ट जो हम बात करने जा रहे हैं वो करेंगे डाटा कलेक्शन की। डाटा कलेक्शन क्या है? जब हम किन्हीं तथ्यों या क्षेत्र से संबंधित आंकड़े एकत्रित करते हैं तो उसे हम क्या है आंकड़ा संग्रहण या डाटा कलेक्शन कहते हैं। दोस्तों, आंकड़ा प्राप्ति की जो है वो मुख्यतः दो विधियां हैं और या दो स्रोत है जिनसे क्या है हम आंकड़ा प्राप्त करते हैं, प्राइमरी डाटा सोर्सेज और सेकेंडरी डाटा सोर्सेज। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं प्राइमरी डाटा सोर्स और सेकेंडरी डाटा सोर्स। सबसे पहले जो है हम बात करेंगे कि प्राइमरी डाटा क्या चीज़ है। तो देखिए, प्राथमिक आंकड़े जो है वे आंकड़े होते हैं जिनको क्या है हम नए सिरे से प्राप्त करते हैं, कलेक्ट करता है। इन आंकड़ों के लिए क्या है हमें स्वयं क्षेत्र में जाना होता है और क्षेत्र में जाकर क्या है आंकड़े एकत्रित करने होते हैं। अर्थात ऐसे आंकड़े जिसे हम क्या है क्षेत्र में जाके, अध्ययन क्षेत्र में जाके स्वयं एकत्रित करता है, उसे क्या है प्राथमिक आंकड़े कहा जाता है। प्राथमिक जो आंकड़े को एकत्रित करने के वो जो प्रमुख जो विधियां है वो है व्यक्तिगत प्रक्षेप, personal observation, interview, questionnaire, schedule and other method. सबसे पहले जो है पर्सनल ऑब्जर्वेशन क्या है।
पर्सनल ऑब्जर्वेशन, व्यक्तिगत प्रक्षेप। इस विधि के अंतर्गत जो क्या है वो व्यक्ति स्वयं क्षेत्र में जाकर क्षेत्र भ्रमण कर आंकड़े प्राप्त करता है और उनको एब्जॉर्ब करता है। भौगोलिक अध्ययन में जो क्या है इस जो विधि का है वो मुख्यतः योगदान है, क्योंकि ज्योग्राफी क्या है एक क्षेत्रीय अध्ययन करने वाला विज्ञान है और फिर क्या है उसके लिए क्या है क्षेत्र में जाना जरूरी होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने मिट्टी, सॉइल, वेजिटेशन, रॉक्स, इन सब का क्या है अध्ययन करना है, इन सबसे संबंधित क्या है आंकड़े प्राप्त करने, तो उसके लिए क्या है आपको फील्ड में जाना पड़ेगा। नेक्स्ट जो है वो है इंटरव्यू, साक्षात्कार जिसको बोलेंगे हिंदी में। इस विधि में क्या है रिसर्चर जो है वो औरों से वार्तालाप कर, पूछताछ कर क्या है आंकड़े प्राप्त करता है और सूचनादाता जो होता है इंफॉर्मेशन देने वाला वो जैसे बताता है उसी हिसाब से क्या है आंकड़ों को क्या है जो रिसर्चर होता है वो नोट करता है अपने पास। थर्ड जो है सबसे इंपॉर्टेंट वो है क्वेश्चनियर, प्रश्नावली, क्वेश्चनियर। इस विधि के अधीन जो क्या है वो रिसर्चर क्षेत्र में जाने से पहले क्या है पहले उन प्रश्नों की क्या है सूची तैयार करता है जो कि क्या है उस क्षेत्र में जाके क्या लोगों से पूछने होते हैं या जिनके क्या है जिनके संदर्भ में उसको क्या है आंकड़े प्राप्त करने होता है। इस प्रकार की जो प्रश्नों की सूची जो तैयार की जाती है उसे क्या है प्रश्नावली कहा जाता है। प्रश्नावली क्या है, कैसे उसको तैयार किया जाता है, इसका जो क्या है मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये थोड़ा लंबा जो क्या है टॉपिक है और साथ में आपको मैं दिखाऊंगा अभी कि किस तरह से इसको क्या है इसके लिए क्या है प्रश्न तैयार किया जाता है जब आपने कहीं फील्ड स्टडी करने के लिए जाना होता है। फोर्थ जो है वो है अनुसूची, शेड्यूल। ये जो है बिल्कुल प्रश्नावली की तरह ही होती है, परंतु इसमें अंतर जो है वह सिर्फ इतना होता है कि प्रश्नावली में जो सूचना प्राप्त करता होता है या रिसर्चर होता है उसके द्वारा क्या है खुद सूचना भरी जाती है प्रश्नावली में, लेकिन अनुसूची में क्या है जो सूचना जो भरी जाती है वो उत्तर देने वाला जो होता है उसके द्वारा ही भरी जाती है, रिसर्चर के द्वारा नहीं भरी जाती। उत्तर देने के बाद जो क्या है जो वह सूचना देता है उसको क्या है वो रिसर्चर को सौंप देता है। इस इसके अतिरिक्त जो है प्राथमिक आंकड़े के कुछ और भी स्रोत है, उसके प्राप्ति के कुछ और भी विधियां हैं, जैसे रिमोट सेंसिंग के उपयोग से, या रिमोट सेंसिंग जो होता है सुदूर संवेदन, या सैटेलाइट इमेजरी, एयर फोटोग्राफ आदि से क्या है भौगोलिक आंकड़े क्या है प्राप्त किए जाते हैं।
तो इनसे भी जो क्या है, जैसे रिमोट सेंसिंग, सैटेलाइट इमेजरी और एयर फोटोग्राफी, इनसे भी जो क्या है प्राथमिक जो आंकड़े क्या है प्राप्त किए जा सकते हैं। तो ये भी जो क्या है प्राथमिक आंकड़े को एकत्रित करने का प्रमुख स्रोत है। तो ये तो बात हुई हमारे प्राइमरी डाटा की। नेक्स्ट बात आती है सेकेंडरी डाटा, द्वितीय आंकड़ा स्रोत। सबसे पहले जो है सेकेंडरी डाटा क्या है, तो वे आंकड़े जो पहले से ही क्या है किसी व्यक्ति, संस्था आदि के द्वारा क्या है एकत्रित किए गए हो, उन्हें क्या है द्वितीय आंकड़ा आंकड़े कहे जाता है। सेकेंडरी जो डाटा होता है उसके प्राप्ति के जो है वो दो स्रोत होता है। पहला है प्रकाशित स्रोत, published sources of secondary data. ऐसे आंकड़े के स्रोत जो क्या है पहले ही किसी राष्ट्र, राज्य या सरकारी अर्ध सरकारी संस्था द्वारा क्या है प्रकाशित किए गए हो, उसे क्या है द्वितीय आंकड़े प्रकृति के क्या है प्रकाशित स्रोत कहे जाते हैं। जैसे सबसे पहला जो है वो है इंटरनेशनल पब्लिकेशन, अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन। ऐसे आंकड़े जो क्या है संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ के अधीन क्या है जो संस्था होती है, जैसे फॉर एग्जांपल WHO या WTO, World Trade Organization, World Health Organization इत्यादि जो संस्थाएं होती है उनके द्वारा क्या प्रकाशित किए गए हो, उसे क्या है अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन के क्या है आंकड़े कहे जाते हैं। तो उनसे भी क्या है हम द्वितीय आंकड़े प्राप्त कर सकते हैं। सेकंड जो है वो है गवर्नमेंट पब्लिकेशन, सरकारी प्रकाशन, जो किसी देश या राज्य की सरकार के द्वारा प्रकाशित किए गए हो। फॉर एग्जाम्पल जनगणना से संबंधित, मौसम से आदि से संबंधित जो आंकड़े होते हैं, तो उनसे भी क्या है सेकेंडरी जो आंकड़े या सेकेंडरी जो आंकड़े वो क्या प्राप्त किए जा सकते हैं। थर्ड है semi government publication. Semi government publication में जैसे नगर पालिका, नगर निगम, नगर परिषद आदि के द्वारा जो क्या है पब्लिश किए गए होते हैं, उसे क्या है अर्ध सरकारी प्रकाशन के आंकड़े कहे जाते हैं। उसके अतिरिक्त जो है जैसे समाचार पत्र, पत्रिकाएं, कई तरह के जो मैगजीन्स होते हैं, साप्ताहिक आते हैं, मासिक आते हैं, दैनिक आते हैं, वार्षिक आते हैं, इन सभी से भी क्या है या ये सभी जो क्या है वो प्रकाशित की गई होती है और इनसे क्या है हम द्वितीय आंकड़े ग्रहण कर सकते हैं। तो ये तो बात हुई पब्लिश सोर्स की। नेक्स्ट सेकंड जो है वो है अनपब्लिश्ड सोर्स, अप्रकाशित स्रोत। ऐसे आंकड़े जो क्या है पहले एकत्रित तो किए गए हो परंतु प्रकाशित नहीं किए गए हो, उनको क्या है पब्लिक नहीं किया गया हो, सार्वजनिक नहीं किया गया हो, जैसे सरकारी अभिलेख, गुप्त सरकारी अभिलेख, अर्ध सरकारी अभिलेख या निजी अभिलेख, यानी कि जो निज, निजी उपयोग के हो, ऐसा लेखा जोखा जिसे क्या है सार्वजनिक नहीं किया जा सकता, तो उन्हें जो क्या है किस श्रेणी में रखा जाता है, अप्रकाशित स्रोत की श्रेणी में रखा जाता है। तो इनसे भी जो क्या है हम द्वितीय जो क्या है आंकड़े प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से क्या है आंकड़ा प्राप्ति की क्या है दो विधियां हैं, स्रोत है, तकनीक है, जिनसे क्या है हम आंकड़ा का क्या कलेक्शन करते हैं। लेकिन आंकड़ा कलेक्शन करने के बाद जो है वो हमें क्या है आंकड़ों को विश्लेषण या परिष्करण करने की क्या है ज़रूरत होती है, ताकि क्या है हम उससे उपयुक्त निष्कर्ष प्राप्त कर सके। आंकड़ा विश्लेषण करने के लिए जो है अनेकों विधियां होती है, जिसका जो क्या है हमने लास्ट जो वीडियो पे है बात की थी, जिसने जो है वो वीडियो नहीं देखी होगी प्लीज़ मेरी उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो देख लें। नेक्स्ट जो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सैम्पलिंग। सबसे पहले हम बात करेंगे कि सैम्पलिंग क्या चीज़ है, व्हाट इज सैम्पलिंग या सैंपल स्टडी। तो देखिए प्रतिदर्श अध्ययन, प्रतिदर्श अध्ययन सर्वेक्षण की एक ऐसी विधि है जिसमें समस्त या समग्र इकाइयों का क्या है अलग अलग अध्ययन नहीं किया जाता है, अपितु इस विधि के अंतर्गत क्या है कुछ छांटी गई इकाइयों के गहन अध्ययन द्वारा ही समग्र के संदर्भ में क्या है निष्कर्ष प्राप्त किए जाते हैं। यानी कि कुछ इकाइयों के आधार पर क्या है संपूर्ण के बारे में क्या है निष्कर्ष प्राप्त किए जाते हैं। साधारण शब्दों में कहें तो सैंपलिंग या प्रतिदर्श चयन सर्वेक्षण की ऐसी विधि है जिसके अंतर्गत हम कुछ इकाइयों का क्या है अध्ययन करके संपूर्ण इकाई के संदर्भ में क्या है निष्कर्ष प्राप्त करते हैं, उसे क्या है प्रतिदर्श या सैंपलिंग मेथड कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। आप सब क्या है घर में खाना पकाते होगे, चावल बनाते होगे, दाल बनाते होगे, तो जब क्या है अंत में जो है आप चेक करना चाहते हैं कि हमारा जो चावल है वो पका या नहीं, तो क्या है जो बर्तन होता है जिसमें आपने पकाया होता है या पतीला जो होता है उससे क्या है आप कुछ ही दाने क्या है चावल के उठाते हैं, कुछ ही दाने उठाते हैं, दो तीन दाने उठाएंगे आप और उसको देखेंगे कि ये पके या नहीं। जब आपको लगेगा कि ये दाने पक गए हैं तो उसी के आधार पर क्या है आप जो संपूर्ण जो पतीले में जो चावल होता है उसके बारे में अनुमान लगाते हैं कि हमारे जो क्या है सारे चावल पक गए हैं। भाई उसी तरह से सैंपलिंग भी है, इसमें क्या है कुछ इकाइयों के आधार पे कोई या कुछ इकाइयों को माप के क्या है संपूर्ण के बारे में निष्कर्ष प्राप्त किया जाता है।
नेक्स्ट जो है बात आती है इंपॉर्टेंस ऑफ सैंपलिंग कि सैंपलिंग की क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों ये महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले जो है समय की बचत होती है। ऑब्वियसली जब आप क्या है सैंपलिंग करोगे तो क्या है, अगर आप क्या पूरे क्षेत्र का क्या है सर्वेक्षण करोगे, आप पूरी इकाइयों को क्या है उसमें सर्वेक्षण करोगे तो हमारा समय अधिक लगेगा। लेकिन जब हम क्या है कुछ प्रतिदर्श का प्रतिदर्श जो क्या है जब हम सैंपलिंग करेंगे उसमें क्या है कुछ इकाइयों का चयन करके क्या है अध्ययन करेंगे तो क्या है हमारा जो समय है वो कम लगेगा, धन की बचत भी होगी और साथ ही साथ क्या है अनुसंधान करने में क्या है सरलता रहेगी, क्योंकि उससे निष्कर्ष प्राप्त करना क्या है आसान होता है। अगर ज़्यादा आंकड़े आपके पास हो गए, ज़्यादा इकाई आपके पास होगी तो उसमें क्या है निष्कर्ष अनुसंधान करता जो रिसर्चर जो होता है उसको क्या है कठिनाइयाँ होती है उसके एनालिसिस करने में, उससे निष्कर्ष प्राप्त करने में। नेक्स्ट जो है वो है मेथड्स या टेक्निक भी कह सकते हैं या टाइप्स ऑफ सैंपलिंग कह सकते हैं। तो सैंपलिंग करने की जो है वो मुख्यतः दो विधियां हैं या दो प्रकार की सैंपलिंग जो है होती है। पहली जो है वो है परपोसिव या नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग, इसको हिंदी में जो है या सादृश्य प्रतिचयन या गैर संभववाद प्रतिचयन कहा जाता है। इन सबको जो है आप नोट रख ले कि हिंदी में क्या क्या कहा जाता है, इंग्लिश में क्या क्या कहा जाता है, क्योंकि एग्जामिनर का पता नहीं है कि कौन से जो शब्द है वो यूज़ कर ले, मतलब तो एक ही है, पर क्या है अगर आपने पढ़ा होगा तभी आप क्या है वहाँ पे सही कर सकते हो। और सेकंड जो है वो है रैंडम सैंपलिंग यादृच्छिक प्रतिचयन, और इसको जो कहा और कहा जाता है वो कहा जाता है प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग, संभववाद प्रतिचयन। सबसे पहले हम बात करेंगे परपोसिव या नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग की। इसमें जो है यह प्रतिदर्श की जो है वह ऐसी विधि है जिसमें जो क्या है अनुसंधानकर्ता को क्या है अपनी इच्छा के अनुसार क्या है प्रतिदर्श छांटने की क्या है स्वतंत्रता रहती है, यानी कि वो अपने जो क्या है हिसाब से क्या है जो प्रतिदर्श के लिए जो इकाइयां चुननी है उसको क्या है चुन सकता है। इसकी जो है वो मुख्यतः दो विधियां हैं। सबसे पहले जो है वो है कोटा सैंपलिंग, मात्रात्मक प्रतिचयन और विस्तृत प्रतिचयन। कोटा सैंपलिंग के अंतर्गत क्या होता है, मात्रात्मक प्रतिचयन, ये जो यहाँ से जो क्या है एचपी सेट में क्या है क्वेश्चन पूछा गया था।
कि कौन से सैंपलिंग में जो भी है, या ऐसा कौन सा सैंपलिंग प्रकार है जिसमें क्या है समग्र को क्या या समग्र अध्ययन क्षेत्र को क्या है भाग भाग में या वर्गों में क्या डिवाइड किया जाता है, तो वो जो है वो कोटा सैंपलिंग है। कोटा सैंपलिंग के अंतर्गत जो क्या है इसमें जो है समग्र के प्रत्येक भाग से क्या है प्रतिदर्श चुना जाता है और इसमें जो क्या है समग्र जो अनुसंधान जो क्षेत्र होता है जो जहाँ पे आपने स्टडी करनी है उसके समग्र भाग से क्या समग्र जो भागों को क्या है कुछ भागों में डिवाइड किया जाता है। और जैसे ये हमारा पूरा टोटल एरिया स्टडी एरिया है, अब उसको क्या है कुछ भागों में क्या है इस तरह से बांट दिया जाता है, मतलब सभी क्षेत्र को पूरे भागों में बांटा जाता है और प्रत्येक क्षेत्र से क्या है इकाइयों का चयन किया जाता है प्रत्येक वर्ग से, जैसे दो इधर से ले लिए, दो इधर से ले लिए, दो इधर से ले लिए, दो इसी तरह से। तो उस तरह के जो सैंपलिंग जो विधि जब अपनाई जाती है उसको क्या कहता है कोटा सैंपलिंग। सेकंड जो है इसमें वो है एक्सटेंसिव सैंपलिंग, विस्तृत प्रतिचयन। इसमें भी जो क्या है प्रतिदर्श का चुनाव जो है अनुसंधानकर्ता या रिसर्चर की इच्छा पर क्या है निर्भर करता है। इसमें जो है वो अधिक संख्या में क्या है प्रतिदर्श चुनाव या चुनने को क्या है बढ़ावा दिया जाता है, यानी कि अधिक से अधिक जो इकाइयों को है सम्मिलित करने की कोशिश की जाती है। तो ये तो बात हुई हमारी गैर संभववाद प्रतिचयन की, नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग की। इनसे जो क्या है निष्कर्ष क्या निकलता है कि इसमें जो क्या है अपनी इच्छा अनुसार क्या है प्रतिदर्श का चयन होता है। अतः इस जो अनुसंधान या प्रतिदर्श चयन में जो है वो रिसर्चर के क्या है व्यक्तिगत भावनाएँ, पक्षपात आदि का क्या है डर रहता है, तो इसे क्या है ज़्यादा उपयुक्त नहीं माना जाता है। सेकंड जो इंपॉर्टेंट है वो है random sampling and probability sampling जिसको कहते हैं। यह जो है वो प्रतिचयन की क्या है वैज्ञानिक और निष्पक्ष विधि है। इसमें अनुसंधानकर्ता द्वारा प्रतिदर्श इकाई का चयन, चयन जो है वो अपनी इच्छा पर निर्भर नहीं करता है। इसमें प्रतिदर्श का चुनाव जो है वो किसी योग संख्या पर क्या है निर्भर करता है। यादृच्छिक जो प्रतिचयन जो विधि है, रैंडम जो सैंपलिंग जो विधि है, इसके क्या है दो प्रकार है, सिंपल रैंडम सैंपलिंग और स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैंपलिंग। सरल यादृच्छिक प्रति, प्रतिचयन और सत्रित यादृच्छिक प्रतिचयन।
सैंपलिंग को जो है वो आप थोड़ा ध्यान से देख ले, क्योंकि यहाँ से जो है हमेशा ही एक आधा क्वेश्चन क्या है पूछ लिया जाता है, फर्स्ट में भी आ सकता है और सेकंड में भी आ सकता है। तो सबसे पहले जो हमारा वो है सैंपल रैंडम सैंपलिंग। आप यहाँ पे देख रहे हैं दो प्रकार है, सरल यादृच्छिक प्रतिचयन और सत्रित प्रतिचयन। सैंपल रैंडम जो सैंपलिंग है, इस विधि में क्या है, प्रतिदर्श चुनाव संजोग या योग संख्या के आधार पर क्या है किया जाता है। इसमें इकाइयों को क्या है वर्ग या समूह में विभक्त नहीं किया जाता। सरल यादृच्छिक प्रतिचयन विधि में प्रतिदर्श चयन हेतु क्या है निम्न जो विधियां हैं उसका क्या है प्रयोग किया जाता है, जैसे lottery method, rotating drum method, rotating plate method. इन जो विधियों का है वो क्या है मुख्यतः प्रयोग किया जाता है। लॉटरी मेथड में जो क्या क्या होता है, इसमें जो है कागज़ की गोलियां बनाई जाती है एक जैसी सभी, और उनको क्या है आपस में मिला दिया जाता है, और फिर क्या है उनमें जो है नंबर लिखे होते हैं, और फिर उन गोलियों का क्या है चयन किया जाता है, और फिर जो जो भी नंबर आते हैं उनके नंबर जो आते हैं उसमें लिखे हुए होते हैं, जब उसका उसको छाटा जाता है तो उन जो क्या नंबरों को क्या है प्रतिचयन के लिए चुना जाता है, सैंपलिंग के लिए चुना जाता है। और रोटेटिंग ड्रम मेथड, घूर्णी ढोल विधि, इसमें भी जो क्या है एक ढोल सा बर्तन लिया जाता है, उसमें क्या है उसमें कुछ लकड़ी के छड़ियाँ क्या है रखी जाती है, एक समान जो है लकड़ियाँ रखी जाती है, उस पर क्या नंबर हो गए जैसे एक दो तीन, और उसके बाद क्या है इसको घुमा लिया जाता है, उस ढोल को क्या है घुमाया जाता है, और फिर क्या है उनमें से क्या है लकड़ी के जो टुकड़े होते हैं उनका चयन किया जाता है, उनमें नंबर देखे जाते हैं, और उसी के आधार पर क्या है प्रतिचयन के लिए इकाइयों का चयन किया जाता है। सैंपलिंग के लिए इकाइयाँ नियुक्त की जाती है कि भाई इन इन घरों की क्या है सैंपलिंग करनी है, या इन इन क्षेत्रों में क्या है सैंपलिंग करनी है। और उसी प्रकार से जो है रोटेटिंग प्लेट मेथड भी है, एक प्लेट सी होती है, उसमें क्या नंबर लिखे हो गए जैसे हाँ इस तरह के एक दो तीन चार पाँच, मतलब जितने भी एक जीरो से नौ तक होते हैं शायद, जीरो से नौ तक। तो उसके बाद फिर उसको प्लेट को क्या घुमाया जाता है, फिर जहाँ जिस नंबर पे क्या प्लेट रुकेगी उसी उस उस नंबर को क्या है उस नंबर के क्या है मकान को या उस क्षेत्र के क्या क्या है प्रतिचयन के लिए चुना जाता है। तो ये तो बात हुई हमारी सैंपल रैंडम सैंपलिंग की।
इसके बाद जो है वह है सिस्टमेटिकली रैंडम सैंपलिंग। इसमें एक और विधि है सिस्टमेटिकली रैंडम सैंपलिंग। इसमें जो है जो है वो क्रमबद्ध रूप से समग्र लिख कर क्या है चुनाव किया जाता है। पहले क्या किया जाता है, जो टोटल जो इकाइयाँ होती है उसको क्या है क्रमबद्ध रूप से या छोटे से यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह से क्या लिखा जाता है और उसके आधार पर क्या है चयन किया जाता है। फिर नेक्स्ट जो है वो है random number method. Random number method, इसमें जो है यादृच्छिक संख्या विधि या प्रतिदर्श हेतु क्या है अंकीय सारणी की सहायता से क्या है प्रतिचयन किया जाता है। तो ये तो हमारी हुई sample random sample sampling. Next जो है वो है stratified random sampling. Stratified random sampling इस जो विधि में वो भिन्न भिन्न गुणों या लक्षणों वाली इकाइयों के समग्र से क्या है, यानी कि जब क्या है विभिन्न गुणों या लक्षणों वाली क्या है इकाइयां जो आपके पास होगी अध्ययन करने के लिए, तो तब जो क्या है ये जो विधि है वो ज़्यादा उपयुक्त मानी जाती है। ये जो है वो प्रतिदर्श जो है, ये जो प्रतिदर्श सैंपलिंग जो है वो समग्र का क्या है अधिक यथार्थ प्रतिनिधित्व करता है। इसके जो है वो मुख्यतः दो प्रकार है, simple stratified random sampling, simple stratified random sampling और बहुस्तरित यादृच्छिक प्रतिचयन या multi stratified random sampling. First जो है इसमें क्या है समग्र को क्या है वर्गों में बांटा जाता है और उसी के आधार पर क्या है प्रतिदर्श के लिए चुनाव किया जाता है या समूहों में बांटा जाता है, विभाजित किया जाता है। उसके बाद क्या है प्रत्येक समूह से क्या है इकाइयों का चयन किया जाता है। और दूसरी जो है वो बहुस्तरित प्रतिचयन जो विधि है मल्टी स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैंपलिंग जो है, इस विधि में क्या है प्रतिचयन चुनने का जो कार्य है अनेक स्तरों में क्या है पूर्ण होता है, लेयर वाइज होता है तथा प्रत्येक इकाई में क्या है प्रत्येक इकाइयों को क्या है इसमें दयन देव चयन के आधार पे क्या है चुनाव किया जाता है, देव चयन के आधार पे। तो इसमें क्या है, देव चयन के आधार पे किया जाता है। इस पे क्या है, वर्गों में बांटा जाता है। ये जो है आपने याद रखना, इसी तरह के क्वेश्चन क्या है पूछे जाता है कि किसमें क्या है लेयर वाइज क्या किया जाता है, किसी में किस जो ऐसा कौन सा प्रकार है जिसमें क्या है जो अध्ययन क्षेत्र को क्या है पहले वर्गों में बांटता है। इसी तरह इनको क्या है याद रखना होता है। तो इस तरह से तो क्या है हमारी जो है दो तरह की क्या है सैम्पलिंग जो है मेथड थे। तो दोस्तों निष्कर्ष क्या निकलता है कि ये जो विधि है जिसको हम क्या है नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग कहते हैं, इसमें जो क्या है वो प्रतिचयन करने में क्या है पक्षपात या व्यक्तिगत जो इमोशन होता है उसकी क्या है संभावना रहती है। लेकिन जो क्योंकि भाई इसमें जो चुनाव है व्यक्ति वो कैसे करता है अपने इच्छा अनुसार, लेकिन जो है रैंडम सैम्पलिंग या प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग है ये जो है पूर्णतः वैज्ञानिक है, वैज्ञानिक सिद्धांत पे आधारित है। इसमें जो प्रतिचयन का जो इकाइयों का जो चयन है वो अपनी इच्छा से नहीं किया जाता और, और क्या है किसी संजोग पे जो है निर्भर करता है जिस तरह का योग बने। तो ये जो विधि है वो अधिक वैज्ञानिक है, अधिक विश्वसनीय है, इसीलिए जो क्या है इस जो विधि का है वो अधिकतर प्रयोग में लाया जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक जिस पे आज हमने बात की data, data collection and sources पे, और उसके बाद हमने बात की सैम्पलिंग it's important and type पे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आएगा ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से लोगों तक शेयर करें। और साथ ही साथ अगर आप लोगों ने मेरे youtube channal को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे youtube channal को सब्सक्राइब करें। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे किसी नए टॉपिक पे। नमस्कार।